अब हम बात करते हैं पांच इंपॉर्टेंट बुक्स की जो आपको फॉलो करनी चाहिए, लेकिन उनमें से कौन सी बुक आप पिक करोगे ये डिपेंड करेगा इन तीन फैक्टर्स पे। बात करते हैं, देखिए जो सबसे पहली बुक है और सबसे इंपॉर्टेंट बुक है, और आप में से लगभग सभी जो लोग हैं उनका नाम अच्छे से जानते हैं, जगमोहन बलोखरा जी की द वंडरलैंड हिमाचल प्रदेश। दोस्तों काफी बड़ी बुक है, काफी कंप्रहेंसिव बुक है, होलिस्टिक मैनर में पूरा हिमाचल प्रदेश बहुत अच्छे तरीके से कवर किया है और कहीं भी उनकी बुक को पढ़ के ऐसा नहीं लगता है कि वो एक टाइनी स्टेट के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उनकी बुक का जो कवर है वहां पर उन्होंने लिखा हुआ है ना the Wonderland Himachal Pradesh, tiny state के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, तो उनकी बुक तो कहीं भी टाइनी स्टेट को जो है डिफाइन नहीं करती है। बहुत कंप्रेहेंसिव मैनर में आपको जगमोहन बलोखरा जी की जो बुक है द वंडरलैंड हिमाचल वो आपको पढ़नी चाहिए। लेकिन डिपेंड करेगा कि आपके पास टाइम क्या है। अगर आपके पास काफी टाइम है, आप दे सकते हैं काफी टाइम, तो I would say कि आपको ये बुक पक्का पढ़नी चाहिए। अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको एक बार तो इस बुक को गो थ्रू करना पड़ेगा। और अगर आपके पास टाइम कम है, अगर आपको लगता है कि जल्दी से एग्जाम को देना है, तो दोस्तों यहां से एक टॉपिक तो आपको पक्का प्रिपेयर करना है, वो है डिस्ट्रिक्ट प्रोफाइल, क्योंकि इस बुक में डिस्ट्रिक्ट प्रोफाइल वाला चैप्टर बहुत ही अच्छा दे रखा है, जो आपको बाकी किसी बुक में उतना अच्छा नहीं मिलेगा। सेवंथ चैप्टर है शायद ये, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट प्रोफाइल वाला जो पार्ट है वो आपको इसी बुक से कवर करना चाहिए, मैं आपको एडवाइस करूंगा। लेकिन अगर आपके पास काफी टाइम है तो अच्छे से इस बुक को पढ़ लीजिए। काफी काफी डेप्थ में, काफी डीप में पूरी हिमाचल जीके को कवर करवाया गया है। हिस्ट्री, पॉलिटी, एडमिनिस्ट्रेशन सारे पार्ट को कवर किया गया है। लेकिन बहुत ही बल्कि बुक है, काफी बड़ी बुक है, 1400 पेजों के आसपास के इस बुक का साइज है, ठीक है। सेकंड जो इंपॉर्टेंट बुक आप फॉलो कर सकते हो, अगेन वो भी काफी अच्छी बुक है जो मैं सेकंड बता रहा हूं आपको, मियां गोवर्धन सिंह, ठीक है, काफी पॉपुलर बुक है। और अच्छी बात क्या है इस बुक की कि इस बुक में आपको जो फैक्चुअल एरर है वो काफी कम मिलेंगे, और ये बुक आपकी कवर करवाएगी आपको सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हिमाचल जीके का, कल्चर एंड हिस्ट्री वाला पार्ट। दोस्तों इस दो कंपोनेंट के लिए ये बुक मोर देन परफेक्ट है, मियां गोवर्धन सिंह, और ये बुक हर बच्चे को पढ़नी चाहिए, क्योंकि अगर हम हिमाचल जीके के डिफरेंट सेक्शंस को फर्दर डिवाइड करें ना कि हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स या फिर एडमिनिस्ट्रेशन में कौन सा टॉपिक सबसे ज्यादा आता है, तो आपको लगभग 50% कल्चर एंड हिस्ट्री वाला पोर्शन देखने को मिलेगा। तो mian goverdhan Singh I would say कि आप लोग पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, और पर्टिकुलरली इस कंपोनेंट के लिए, कल्चर एंड हिस्ट्री वाले पार्ट के लिए, जो आपके हर एक एग्जाम में लगभग 50% वेटेज रखता है, ठीक है। थर्ड अगर मैं बुक की बात करूं तो वो है एच के मिट्टू जी की, और ये बुक काफी अच्छी है, काफी छोटी है। अगेन मियां गोवर्धन सिंह भी बहुत बल्कि बुक नहीं है, जैसे अगर हम बलोखरा से कंपेयर करें तो थोड़ी जो इसका साइज है काफी नॉर्मल है, एक बच्चा रीड कर सकता है, उसको देख के डर नहीं लगेगा इस बुक को। एच के मिट्टू जी की बुक भी आपको काफी बल्कि नहीं लगेगी, नॉर्मल बुक है। लेकिन ध्यान रखना है कि इस बुक से एक चैप्टर, एक एक टॉपिक बहुत अच्छे से प्रिपेयर आप कर सकते हो, वो है एडमिनिस्ट्रेशन वाला पार्ट। यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन वाला पार्ट हिमाचल प्रदेश का काफी अच्छे तरीके से कवर किया गया है।
दोस्तों ये पांचों बुक खरीदनी नहीं है। आपको लग रहा होगा कि सर पांच बुक्स बता रहे हो कि पांचों बुक्स अपने टेबल पे रख लें, नहीं। देखिए स्मार्ट बनिए। आपको डिस्ट्रिक्ट प्रोफाइल jagmohan balokhra से किसी से मांगे कि एक महीने के लिए बलोखरा दे दे, वो पढ़ लो, नोट्स बना लो अपने। किसी से अगर दोस्त का एच के मिट्टू है वो मांग लीजिए, पीडीएफ डाउनलोड करने की कोशिश करिए। तो स्मार्ट वे ऑफ प्रिपरेशन सोचिए, सिलेक्टेड पोर्शन ही बुक का उठाइए, पूरी पूरी बुक खरीदने की जरूरत नहीं है, ना तो इतने पैसे हैं और ना ही उतना टाइम रहेगा कि पांचों बुक्स पढ़ पाएंगे। वो बच्चा सिलेक्ट होगा जो एक बुक को पांच बार पढ़ेगा, ना कि पांच बुक्स को एक एक बार पढ़ेगा। ठीक है, चौथी बुक्स जो है ये उस बच्चे के लिए इसके पास टाइम काफी कम है। तीनों बुक्स उन बच्चों के लिए जिनके पास टाइम काफी है, जो लंबा सोच रहे हैं और जिनको पता है कि मुझे हिमाचल जी के ढंग से प्रिपेयर करनी है, भले ही कितना मर्जी टाइम लग जाए। अब जो चौथी बुक मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, ध्यान रखना है कि ये बुक उस बच्चे के लिए है जिसके पास टाइम कम है, <clears throat> जिसको जल्दी एग्जाम देना है, जिसको लगता है कि नहीं भाई बहुत टाइम इन्वेस्ट नहीं करना है, जल्दी देके परे हटो। तो ये बुक है आपकी हिमाचल दर्पण, Aakash Publication की, काफी अच्छी बुक है दोस्तों, फॉलो कर सकते हो। ठीक है, और बहुत ही ल्यूसिड मैनर में, बहुत ही कंसाइज मैनर में और बहुत ही रेलिवेंट मटेरियल के साथ ये बुक आपकी लिखी जाती है। तो इसका जो लेटेस्ट एडिशन है वो बाय करने की कोशिश करिए। मैं एडवाइस करूंगा कि आप इसको पक्का खरीदें और इस बुक को आप रिवाइज कर सकते हैं, इस बुक को आप पढ़ सकते हैं अगर आपके पास टाइम कम है। और अगर किसी बच्चे ने ये तीनों बुक पढ़ ली हैं, उन्होंने ये इनमें से कोई भी एक बुक पढ़ रखी है, तो वो बच्चा भी रिविजन के लिए इस बुक को यूज कर सकता है, एक क्विक रिविजन के लिए एग्जाम से पहले। ठीक है, last but not the least, आप Rajendra Atri जी की जो बुक है वो आप फॉलो कर सकते हैं। और इसमें जो सबसे अच्छी बुक मुझे लगी, जो पर्टिकुलरली मुझे लगी, वो है भूगोल हिमाचल प्रदेश का, ज्योग्राफी ऑफ हिमाचल प्रदेश। काफी अच्छे तरीके से बता रखा है। वैसे तो इनकी हिस्ट्री की बुक्स भी आती हैं, सोशियो इकोनॉमिक लाइफ की बुक भी आती हैं हिमाचल प्रदेश की, लेकिन भूगोल वाला पार्ट इन्होंने काफी अच्छे से कवर किया है। तो दोस्तों ये पांच बुक्स एक बच्चे को पढ़नी चाहिए अगर वो हिमाचल जीके की तैयारी कर रहा है for the Himachal Pradesh competitive examination. यहाँ पर आपको सारी बुक नहीं खरीदनी है, सिलेक्टिव पोर्शन आप इन बुक्स में से पढ़ सकते हैं। अगर टाइम है तो बलोखरा एक बार पक्का पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, क्योंकि वो काफी डेप्थ में है और आपके एग्जाम की पूरी पूरी रिक्वायरमेंट वो मीट करेगा। जो बच्चे एचएस का मेंस लिख रहे हैं उनके लिए जैसे Rajendra Atri की बुक काफी अच्छी मानी जाती है, mian goverdhan सिंह उनको मस्ट रीड बोला जाता है। ठीक है, तो आप अपने एग्जाम के लेवल के हिसाब से और अपने टाइम के हिसाब से, सिलेबस के हिसाब से इन पांचों में से किसी भी बुक को फॉलो कर सकते हैं। और अगर कोई और डाउट आता है, आपको लगता है कि सर नहीं क्लियर नहीं हो रहा, तो आप मुझे पक्का तंग करेंगे। आपको मुझे कॉल करनी है eight one four six two zero seven two four one पर और I will talk to you. ठीक है, तो this is all about the books which one should follow for HP GK। ठीक है, अगर कोई भी डाउट है तो प्लीज मुझे पिंग करना। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।